अस्थी कोशिका हों से जो मिलकर बनता हुझे हम अस्थी कहते हैं इसमें कैल्सियम, मैंनीशियम और फास्पेड लवन पाए जाते हैं क्या पाए जाता है कैल्सियम, मैंनीशियम और फास्पेड पाए जाता है मैंनीशियम, मैंनीशियम और फास्पेड पाए जाता है इस से सुसुननाडी सुरक्षित रहती है दूसरा हे रीर की हड्डी से हड्डी से हमारा सरी को आधार प्रास होता है तभी तो हम बैठ सकते हैं फिर मेरुदंद के तेड़े पन के कारण लिए हम सिर का संतुलन बनाए रखते हैं अगर मेरुदंद तेड़ी नहीं होती इदम सीधी होती तो हम ये सिर का संतुलन नहीं बनाए रखते हैं दाए पाए नहीं गुमा सकते थे सिर को है ना तुस्ये को संदुलन करने के लिए भी मेरू रिड़ का पारे है। मेरू दंड अनेकोशिकाओं से बना होता है। इसलिए हम शरी आगे पीछे दाएं बाएं भुमा सकते हैं। फिर पाज़ का सरी की हज्जियों का सभी आप रत्यक्ष रूप से मेरू दंड से भी जुड़ी रहती है। सभी अठियां आप रत्यक्ष और प्रत्यक्ष रूप से जुड़ी रहती किस से मेरू दंड से। है ना सारी हटियों को वो जोड़के रखता है मेरू हील की हटि फिर एक्षिक पेशियों का सच इत्रवर्णन करिए। तो हम एक्षिक पेशियों के बारे में जैसे हिर्दै की पेशियों है और हाथ पेरों का चलना, पेरों का काम करना आधी एक्षिक पेशियों में आता है। तो इसके चित्र के बारे में हम देखी है यह बाहर की है हमारी टेशी जा रहती है। क्या है ये ये टेशी जानी आबरगर करते हैं, कोषिकांटें होती है और ये हमारे जो किसी से लगियां कोए जोडे जोडें नहीं, ये क्या है टेशी तंतूर ये इच्छा अंसार काम करती है एच्छे केसिया एच्छा के अंसार काम करती है आध। पेरों को चलाना पेरों से काम लेना और संदी किसे कहते ही या इसके प्रकार कितने होते है संदी किसे कहते ही इसके प्रकार लिखो इसके प्रकार लिखे तरहे जिस इस्तान पर जिस स्थान पर दो लगों से अधे हड्डियां आपस में मिलती हैं उन्हें अब संधी कहते हैं क्या कहते हैं? दो अध्डियां जैसे ये गुठने के अध्डी होती है और यहां मिलती है यह सब क्या है? यह संधी है यह क्या है? संधी फ harassment इसे हम क्या बोलेंगी? संधी संधी के प्रकार प्रकार कैंजर के ही जैसे रेखिये संधी उपास्ती सस्धी इस्टेव क संधी चन्दार संधी अनि छलने वाली जैसे खुठनों क्या व्तैरों की संधीऑ है न जो जल्दी से हाथ जैसे दोते हैं जल्दी जल्दी फिसलते हैं